एक साधु का सपना है और सपने में अकूत खजाने का सुराग है। हैरान करने वाली बात यह है कि वो सपना भले ही एक साधु का सही, लेकिन जब खजाना हो करोड़ों टन सोने का तो उत्सुकता खुद ब खुद बढ़ जाती है। आखिर क्या है साधु के सपने और हजार टन सोने के खजाने का रहस्य?
नमस्कार दोस्तों, Rang de basanti देखना शुरू कर चुके हैं आप। मैं हूं राजीव चौधरी। आपने बॉलीवुड हॉलीवुड में खजाने की खोज को लेकर अनेकों ऐसी मूवी देखी होगी जिनमें अंत में फिल्म का नायक खजाना खोज निकालता है। लेकिन आज हम जो किस्सा लेकर आए हैं ये कोई मूवी नहीं है, ये एक वास्तविक और सच्ची घटना है जिसमें एक हजार टन सोने का खजाना है और इस खजाने को खोजने निकलने वाला कोई मूवी का हीरो नहीं बल्कि भारत की सरकार है। अक्टूबर का महीना था, साल था दो हज़ार तेरह। देश की राजधानी दिल्ली से करीब पाँच सौ पचपन किलोमीटर दूर एक संत गहरी नींद में सो रहे थे। अचानक संत को सपना आया। सपने में संत को एक पुराने किले के खंडहरों के नीचे हजारों टन सोना दबा दिखाई देने लगा। हीरे जवाहरात, अकूत संपदा, सोने चांदी से भरे भरा ये सपना संत की नींद उजाड़ गया। ये जगह थी लखनऊ से 50 किलोमीटर और कानपुर से लगभग 80 किलोमीटर दूर Unnao जिले का डौंडिया खेड़ा गांव। इस संत का नाम था स्वामी विरक्तानंद उर्फ शोभन सरकार और खंडरनुमा किला था उन्नीसवीं सदी के राजा राव रामबख्श सिंह का और देश में Congress गठबंधन की सरकार थी। सपना देखने वाले संत शोभन सरकार की कानपुर व उसके आसपास के जिलों में बड़ी ख्याति थी। उनके अनुयायियों में आम आदमी से लेकर कई मंत्री और नेता तक शामिल थे। इस कारण संत शोभन सरकार को दिखा यह सपना अपने आप में भव्य और अलौकिक था। दूसरा, संत शोभन सरकार का दावा था कि उनके सपने में स्वयं डौंडिया खेड़ा के राजा रहे राजा राव रामबख्श सिंह ने आकर उन्हें बताया कि उनके किले के खंडहरों के नीचे हजारों टन सोना दबा है। असल में डौंडिया खेड़ा के आखिरी राजा रहे राजा राव रामबख्श ने अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह कर दिया था। इस विद्रोह में उन्हें हार का सामना करना पड़ा और अंग्रेजों ने राजा को फांसी पर लटका दिया। राजा देश पर बलिदान हो गए और अंग्रेजों ने किले को तहस नहस कर दिया। गंगा के किनारे बना यह किला देख रेख के अभाव में समय के साथ खंडर में तब्दील हो गया, भूतिया किला बन गया। यही नहीं, राजा रामबख्श सिंह के अनेकों किस्से Unnao में आज भी मशहूर हैं। उनमें एक किस्सा ये भी है कि इसी महल के अंदर शिव मंदिर में कुछ अंग्रेज सैनिकों ने कब्जा कर लिया था और राजा ने उन्हें जिंदा जला दिया था। ये भी कहा जाता है कि कानपुर में राजा की गहनों की दुकान थी, लेकिन अंग्रेजों से जंग के दौरान उन्होंने सारा सोना इसी महल में दफन कर दिया था।
डौंडिया खेड़ा गांव का यह महल भले ही समय के साथ वीरान हो गया हो, लेकिन यहाँ रहने वालों की कहानियों में खजाने के किस्से एक बार सपने के बाद फिर तैर उठे। संत शोभन सरकार ने अपना ये सपना तत्कालीन यूपीए सरकार में मंत्री रहे चरणदास महंत को सुनाया। चरणदास महंत को सपने पर विश्वास हुआ और इसके बाद चरणदास महंत ने देश के तत्कालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी, Congress के अध्यक्ष सोनिया गांधी, राहुल गांधी को किले की खुदाई के लिए एक चिट्ठी लिख डाली। हजारों टन सोने के खजाने की यह चिट्ठी जैसे ही केंद्र की Congress सरकार के पास पहुंची तो उधर उत्तर प्रदेश में अखिलेश सरकार को मरोड़ होनी शुरू हो गई। महल के नीचे कोई खजाना है या नहीं ये तो खुदाई के बाद पता चलता, लेकिन खजाने को लेकर खींचतान शुरू हो गई। हो भी क्यों ना, इसका कारण भी जायज था। मामला एक हजार टन सोने का था, जबकि उस दौरान देश के सबसे बड़े बैंक यानी भारतीय रिजर्व बैंक के पास करीब 550 टन सोना ही मौजूद था। उम्मीद थी कि सरकार के पास मौजूद सोने से करीब दुगना सोना यहाँ निकल सकता है, घाटे में चल रहे देश का वित्तीय घाटा दूर हो सकता है। लेकिन इस पर पहला दावा तो गांव वाले ही करने लगे और अपना हक जताते गांव वालों ने कई तरह की मांगे आरंभ कर दी। दूसरी तरफ केंद्र और राज्य सरकार आमने सामने आ गई, खजाने पर दावे ठोके जाने लगे। न्यूज स्टूडियो में खजाने पर किसका हक किसका अधिकार को लेकर बहस होने लगी और हर बार बहस यहाँ आकर रुक जाती कि खजाना राष्ट्र की संपत्ति होगा। खुद तत्कालीन कृषि राज्य मंत्री चरणदास महंत ने साफ कह दिया था कि अगर सोना मिलता है तो इस पर सिर्फ देश का हक होगा और किसी का नहीं। कमाल देखिए, समूचे देश को इस सपने पर विश्वास होने लगा। हिंदू बाबाओं को ठग बताने वाली तत्कालीन Congress सरकार भी खजाने का नाम आते ही साधुओं की शरण में जा पहुंची। न केवल सरकार बल्कि बिना अदालती आदेश के हिंदू संत जयेंद्र सरस्वती को हत्यारा तक साबित कर देने वाली यही मीडिया जो उस समय आसाराम बापू और हिंदू धर्म की छीछी लेथर करती जा रही थी, वही मीडिया जो उस दौरान विदेशी फार्मा कंपनियों के से मोटा पैसा लेकर बाबा रामदेव की दवाओं में हड्डी का चूर्ण बता रही थी, लेकिन जब बात खजाने की आई तो सरकार और मीडिया की लार बहने लगी। खैर, जब यह सपना सार्वजनिक हो चला तो किले के आसपास सुरक्षा बल दिखाई देने लगे। तत्कालीन सरकार ने भी दफन इस हजारों टन स्वर्ण भंडार की खुदाई करवाने के लिए खनन मंत्रालय और भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग को राजी कर लिया। यानी खनन मंत्रालय और पुरातत्व विभाग की मंजूरी के साथ तय हो गया कि 18 अक्टूबर से डौंडिया खेड़ा में पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग की देखरेख में सोने की तलाश में खुदाई शुरू हो गई।
जी हां, देश भर की निगाहें लगी हैं। 19 घंटे बाद 19 घंटे बाद पुरातत्व विभाग वहां पर खुदाई का काम शुरू करेगा और उससे पहले ही लोगों का मजमा लगना वहां पर शुरू हो गया।
इस खबर के साथ ही दशकों से वीरान पड़ा किला गुलजार होने लगा। पहले डोडिया खेड़ा के लोग, फिर आसपास के लोग पहुंचने शुरू हो गए। देखते ही देखते कानपुर, Unnao, लखनऊ तक के लोग हजारों टन दबे सोने की खुदाई देखने जमा होने लगे। जैसे ही किले के आसपास भीड़ बढ़ी, लोगों का आवागमन बढ़ा, खाने पीने के सामान की रेडी पटरी लगने लगी। कोई पकोड़े तलकर बेचने लगा, किसी ने ढाबा खोल लिया, कहीं जलेबी की दुकान सजने लगी। भीड़ को देखकर पान, बीड़ी, सिगरेट के खोपचे सजने लगे। खुदाई की कवरेज के लिए देश भर की मीडिया संस्थानों के प्रतिनिधि डोडिया खेड़ा में ओवी वैन लेकर जुटने लगे।
कि पीपली लाइव का पार्ट टू हो गया है। संत शोभन सरकार ने कही कि यहाँ राजा राव राम बख्श सिंह के किले में एक हजार टन सोना दबा हुआ है। एएसआई की टीम ने सर्वे किया, उससे पता लगा कि यहाँ कुछ है। उसके बाद एएसआई की टीम पहुँच गई है। 18 तारीख से खुदाई का काम शुरू हो जाएगा।
लाइव प्रसारण, सीधा प्रसारण शुरू हो गया। जब भीड़ और मीडिया पहुंची तो स्थानीय नेताओं की बत्ती लगी गाड़ियां भी पहुंचने लगी। कुछ इस तरह मानो हर एक नेता ये दिखाने की कोशिश कर रहा हो कि उन्हीं के कर कमलों से खजाना मिला है। यानी जब देश का सर्वज्ञानी मीडिया, सरकार के मंत्री विधायक पहुंचे तो प्रशासन को सुरक्षा के लिए अतिरिक्त पुलिस बलों का भारी प्रबंध करना पड़ा। डोडिया खेड़ा का सुनसान वीरान किला मजमे में बदल गया। खुदाई के लिए किले को दो खंडों में बांटा गया। खुदाई से पहले संत शोभन सरकार ने खुदाई स्थल का विधिवत भूमि पूजन किया। इसके बाद तत्कालीन जिलाधिकारी विजय किरण आनंद ने पहला फावड़ा मारते खुदाई की औपचारिक शुरुआत की। इसके तत्काल बाद पुरातत्व विभाग की 12 सदस्यीय टीम ने खुदाई का काम शुरू कर दिया। दिल्ली में बैठी सरकार से लेकर अब हर कोई उम्मीद बांधे इस खुदाई को देख रहा था, कब वहां सोने चांदी से भरे मटके बाहर निकले। बढ़ती भीड़ को देखते हुए पुरातत्व विभाग की टीम का नेतृत्व कर रहे पी के मिश्रा ने ऐलान किया कि खुदाई को किसी परिणाम तक पहुंचने में एक महीने से अधिक का समय लग सकता है। हजार टन सोने के खजाने की तलाश में खुदाई अभी शुरू हुई थी, अब अचानक एक अड़चन सामने आ गई। खुद को राजा का वंशज बताने वाले कुछ लोग खजाने पर अपना हिस्सा लेने पहुंच गए। कहने लगे, हम राजा राम बख्श की चौथी पांचवी पीढ़ी है, इसलिए अगर खजाना निकले तो हमें भी हिस्सा दिया जाए। जैसे तैसे करके उन्हें चुप किया गया और खुदाई को आगे बढ़ाया गया। खुदाई गहरी होती चली गई, सोलह फीट गहरे तक खोद दिया गया। अब तक खजाना तो दूर की बात, कोई लोहे तांबे का एक सिक्का भी नहीं मिल रहा था। विदेशी मीडिया भी खुदाई को कवरेज कर रही थी। जब दुनिया में भारत मजाक का पात्र बनने लगा, अचानक खजाने का सपना देखने वाले बाबा संत शोभन सरकार एएसआई के खुदाई के तरीकों से नाराज होकर Unnao स्थित अपने आश्रम से 100 किलोमीटर दूर कानपुर के एक आश्रम में चले गए। 16 फीट की खुदाई के बाद पथरीली जमीन मिलने लगी, लेकिन खजाने का कहीं कोई नामो निशान नहीं था।
बारह दिन बीत गए, जब कुछ हासिल नहीं हुआ तो पुरातत्व विभाग ने खुदाई बंद करने का निर्णय किया। इस तमाम नाटकीय घटनाक्रम में देश और सरकार मजाक की पात्र बन चुकी थी। खनन मंत्रालय से लेकर आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का भी मजाक उड़ाया जाने लगा और अंततः 14 नवंबर 2013 को Unnao के डौंडिया खेड़ा में सोने की खुदाई औपचारिक रूप से बंद कर दी गई। न केवल बंद की गई बल्कि आर्कियोलॉजिकल ऑफ सर्वे इंडिया ने इसे जिंदगी भर का सबक बताया। सवाल उठे, आखिर कैसे अंधविश्वास के आधार पर सरकार ने खुदाई का निर्णय कर लिया और पुरातत्व विभाग ने विश्वास कर लिया। यहाँ तक कि पुरातत्व विभाग के अधिकारियों को कहना पड़ा कि वो खजाने के लिए नहीं बल्कि पुरातात्विक महत्व की वस्तुओं के लिए खुदाई कर रहे हैं, जिनका महत्व भी खजाने से कम नहीं है। हालांकि संत शोभन सरकार की तरफ से कहा गया कि खजाने की तलाश वैज्ञानिक नजरिए से हो रही है, जबकि ये अलौकिकता से जुड़ा मामला है। खुदाई में सोना चांदी जरूर निकलेगा और वह उसे पुरातत्व विभाग की टीम जब डौंडिया खेड़ा गांव से चली जाएगी तब खोज निकालेंगे। 18 नवंबर 2013 को एएसआई ने खोदी गई खाइयों को भरना शुरू कर दिया, लेकिन जो उस वक्त सरकार, देश और समाज की किरकिरी हुई उसे कभी नहीं भरा जा सकता। साल 2020 में संत शोभन सरकार मृत्यु में लीन हो गए, लेकिन यह अंधविश्वास कहो या विश्वास आज भी डौंडिया खेड़ा में जीवित है कि किले के नीचे अकूत खजाना दबा हुआ है।